इसका कॉमन रेशो टू था, इसका कॉमन रेशो थ्री था, मल्टीप्लाई करा है तो इसका कॉमन रेशो सिक्स आ गया, कॉमन रेशो मल्टीप्लाई हो गया। कॉमन रेशो तो ऐसे होता है, इसको मल्टीप्लाई करो आर से, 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 देखो जीपी बन रहा है। यहाँ पावर में है डिनोमिनेटर में एन प्लस वन, वहां पे वैसे ही डिनोमिनेटर में एन प्लस वन था, तो मिलते जुलते फॉर्मूले हैं, याद करने में आसानी रहती है।
बस जस्ट बताने के लिए मैंने ये सॉल्व करवाया है कि ये भी एक तरह से जीपी है, इसकी वैल्यू।
ठीक है, तो जीपी बोले तो ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन, जीपी बोले तो ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन, ठीक है। जीपी स्टैंडर्ड अपीयरेंस कैसी होती है? स्टैंडर्ड अपीयरेंस का मतलब है शकल कैसी होती है। एक पहली टर्म ए गिवन होगी, फिर आर से मल्टीप्लाई करके ए आर होगा, फिर आर से मल्टीप्लाई करके ए आर स्क्वायर होगा, और ए आर की power n minus one observe कर सकते हो, एनथ टर्म होगी, है ना। तो सबसे पहली ही चीज हमें समझ में आ गई कि जो एनथ टर्म है वो है ए आर की पावर एन माइनस वन, पहला फॉर्मूला। ठीक है जी, ठीक है। अब यहाँ पे आप देखिए आर जो है उससे मल्टीप्लाई कर करके हमको टर्म्स मिल रही हैं, तो आर को बोलते हैं कॉमन रेशो, कॉमन रेशो बोलते हैं, आर को बोलते हैं कॉमन रेशो, हमारा आर हो गया। ठीक है जी। क्या आर की वैल्यू वन हो सकती है क्या? जीपी के कॉमन रेशो की वैल्यू वन हो सकती है क्या? आर की वैल्यू वन हो सकती है। आर की वैल्यू वन हो जाएगी तो A A A A A sequence बन जाएगा, वो जीपी होगा, एपी भी होगा। ठीक है, कॉमन डिफरेंस की वैल्यू भी जीरो हो सकती है एपी में। ठीक है, आर की वैल्यू जीरो हो सकती है क्या? क्या ये जीपी है? ए जीरो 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 जीरो, ये जीपी है? ये ये जी है नहीं है? कारण इसका जीरो बाई जीरो तो आप करोगे तब आएगा, मैं करूंगा ही नहीं। कॉमन रेशियो तो ऐसे होता है, इसको मल्टीप्लाई करो आर से, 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 देखो जीपी बन रहा है, क्या प्रॉब्लम है? जीपी तो ये होता है कि हर अगली टर्म पिछली टर्म को आर से मल्टीप्लाई करके मिलनी चाहिए, ऐसा सीक्वेंस जीपी होता है।
ठीक है, तो यहाँ पे तो कॉमन रेशियो तो आ रहा है, जीरो आ तो रहा है, क्या प्रॉब्लम है? जीरो जीरो से मल्टीप्लाई करके मिल रहा है तो आर तो जीरो आ रहा है, यहाँ पे आर जीरो आ रहा है। दिस बाय दिस की वैल्यू डिफाइंड नहीं है, वो एक अलग बात है, मगर आर तो इसका जीरो आ रहा है। ठीक है, ऐसे सीक्वेंसेस का जिक्र नहीं करते, वो एक अलग बात है। G.P ऐसा भी हो सकता है क्या जिसका common ratio complex number imaginary number हो, ऐसा हो सकता है क्या? बिल्कुल हो सकता है। Iota, iota square, iota cube, iota की पावर तीन G.P है। आयोटा से मल्टीप्लाई कर करके कर करके आयोटा की पावर फोर कर करके अगला हम टर्म प्राप्त कर रहे हैं। आयोटा यहाँ पे कॉमन डिफरेंस, कॉमन रेशियो है। तो मेरे कहने का मतलब ये कॉमन रेशियो जो है रियल हो सकता है, वन हो सकता है, इमेजिनरी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं होती। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए ये टर्म नंबर वन है, ये टर्म नंबर टू है, टर्म नंबर थ्री है, है ना। ये टर्म नंबर वन, ये टर्म नंबर टू है, ये टर्म नंबर थ्री है। तो नोटिस करने वाली बात है, सिंपल बात है कि टर्म नंबर टू को टर्म नंबर वन से डिवाइड करेंगे, टर्म नंबर थ्री को टर्म नंबर टू से डिवाइड करेंगे, ये सिलसिला चलता जाएगा। टर्म नंबर एन को टर्म नंबर एन माइनस वन से डिवाइड करेंगे तो आंसर सबके केस में एक ही आना है, दैट इज आर। ठीक है, अब अगर हम सम निकालना चाहें, अगर हम सम निकालना चाहें G.P का, A plus A R plus A R square and so on, A R की पावर एन माइनस वन, है ना। हम चाहते हैं कि हम इन सारी टर्म्स को जोड़ दें, चाहते हैं तो जोड़ देते हैं। कैसे जोड़ेंगे? हम दोनों तरफ आर से मल्टीप्लाई कर देते हैं, multiply both side by R. देखो जरा, आर से मल्टीप्लाई कर दिया तो ये तो आर एस हो गया, है ना। आर से मल्टीप्लाई किया तो ये कितना हो गया, ए आर, ये कितना हो गया, ए आर स्क्वायर, है ना। मैं इसको मल्टीप्लाई करके थोड़ा शिफ्ट करके लिख रहा हूं, यूं करके इसको यहां लिख रहा हूं, इसको आगे लिखूंगा और इसको लिखूंगा इधर। इस बात से सहमत है बिल्कुल एकदम, ठीक है। तो जब हम इनको, जब हम इनको जोड़ के लिख रहे हैं, है ना, तो ये हमारे पास दो सीरीज बन गए। अब मैंने कहा कि माइनस कर देते हैं दोनों को। जब दोनों को माइनस कर देते हो, आप सबट्रैक्ट कर देते हो, सबट्रैक्ट कर देते हो तो ये देखो माइनस करने पे सब कैंसलेशन हो जाता है। एक तो बचता है ए और एक बचता है माइनस ए आर की power N, minus A R की पावर एन, ठीक है। यहां से अगर आप देखोगे तो सम निकल गया G.P का, ए ले लिया कॉमन, वन माइनस आर की power n upon one minus r, upon one minus r, ठीक है। इसी बात को कुछ लोग यूं भी लिख देते हैं कि ए इंटू आर की power n minus one upon r minus one, है ना। इसको यूं बदल दोगे, इसको यूं बदल दोगे तो ये हो जाएगा ए इंटू आर की power n minus one upon r minus one. समझ में आ रही बात आपको? तो ये लो, अगर समझ में आ रही है तो ये सम का फॉर्मूला है, याद करना है, वेरी इंपॉर्टेंट। सम का फॉर्मूला है, लिखना चाहो तो लिख सकते हो सारी कहानी, वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। सम का फॉर्मूला याद हो जाना चाहिए, है ना। T N, N terms of GP का फॉर्मूला याद हो जाना चाहिए, और G P तो भाई बनता ऐसे है, ये बात एकदम पता हो जानी चाहिए अपने को, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बातें। तो अपन G P के सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स एक जगह लिख लेते हैं, है ना, जो भी अपने को चीजें ध्यान रखनी है, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, है ना। G P जो है वो आपके सामने लिख देता हूं पहले तो, A, A R, A R square, A R cube and so on, A R की पावर एन माइनस वन। सबसे पहली चीज तो आपने देख ही ली, टी एन का फॉर्मूला पता होना चाहिए, ए आर की पावर एन माइनस वन। दूसरी बात, T two by T one, T three by T two equal to T N upon T N minus one होता है आर के इक्वल। तीसरी बात ऑब्जर्व कीजिए, ये वाली टर्म और ये वाली टर्म को मल्टीप्लाई करोगे टी वन और टी एन को, तो ये वाली और ये वाली मल्टीप्लाई करके जो मिलता है उसके बराबर मिलना चाहिए, ठीक है। इसको, इसको भाई ये वाली टर्म कौन सी थी, इधर वाली, इधर वाली आएगी आपकी, ये लो लिख देता हूँ, ये आएगी आपकी ए आर की पावर एन माइनस टू, इसको इसको मल्टीप्लाई करके जो मिल रहा है वही इसको इसको मल्टीप्लाई करके मिल रहा है, है ना, वही जो है T three T N minus two को मल्टीप्लाई करके मिलेगा और ये सिलसिला आगे चलता रहेगा, ठीक है। नंबर फोर, अगर हम दो G P को ऐड करते हैं तो क्या नया सीक्वेंस G P आता है क्या? हमारे पास है ये G P है, एक G P है ये वाला, अगर हम दोनों को ऐड करेंगे तो नया सीक्वेंस G P आएगा? नहीं आएगा। दो G P को ऐड करने और माइनस करने से, ऐड करके देखो आप, नया सीक्वेंस G P नहीं आ रहा है। दो G P को ऐड और माइनस करने से नया सीक्वेंस G P नहीं आता, मगर दो G P को मल्टीप्लाई करते हो तो नया सीक्वेंस G P आता है। आप मल्टीप्लाई करके देखोगे तो नया सीक्वेंस जो है वो G P आ रहा है, ठीक है। डिवाइड करोगे तो भी नया सीक्वेंस G P आ रहा है, ठीक है। इसका कॉमन रेशियो टू था, इसका कॉमन रेशियो थ्री था, मल्टीप्लाई करा है तो इसका कॉमन रेशियो सिक्स आ गया, कॉमन रेशियो मल्टीप्लाई हो गया। डिवाइड करोगे तो कॉमन रेशियो डिवाइड हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं ये लिख रहा हूँ, मल्टीप्लीकेशन कर दो या डिवीजन कर दो दो जीपीज का, है ना, वो एक G P ही होता है, है ना, that will be a G P, ठीक है। पहले वाले G P का कॉमन रेशियो अगर आर वन है, दूसरे वाले G P का कॉमन रेशियो are to है, तो उनको मल्टीप्लाई करके जो G P मिलेगा अपने को उसका कॉमन रेशियो होगा R one into R two, है ना। ये बात है। एक और बात समझ लेते हैं अपन यहीं पे, अगर G P की टर्म्स का लोग ले लोगे तो एपी आ जाता है, है ना। लोग ले लो, लोग ए, देखो लोग ए, अगली टर्म हो गई log A plus log R, उससे अगली टर्म हो गई log A plus two times of log R. देखो एपी आ गया कि नहीं आ गया, है ना। Log of the terms of GP will be an AP, ये भी एक इंटरेस्टिंग प्रॉपर्टी है। लोगैरिथम अगर ले लें, logarithm of terms, terms in GP will be an AP, है ना। G P की टर्म्स का लोग लेने पर एपी आ जाता है। ये सारी बातें भी समझ में आ गई अपने को। अगर कभी भी G P में टर्म्स कंसीडर करनी पड़ जाए, है ना, तीन टर्म्स मान लो कोई बोले G P में है, तो आप तीन टर्म्स को यूँ भी मान सकते हो, मगर कई बार ऐसा मानने पर प्रॉब्लम जल्दी सोल्व हो जाती है, ठीक है ना। तो ऐसा भी ले सकते हैं, ऐसा भी ले सकते हैं, डिपेंडिंग अपॉन द सिचुएशन, है ना। ये तो आपको पता ही है, एक्स्ट्रा में ये लिख दिया मैंने, थ्री टर्म्स इन G P ऐसी भी मानी जा सकती हैं जी। फोर टर्म्स G P में माननी हो कभी तो ए बाय R cube, A by R, A R, A R cube ऐसे मानी जाती हैं, है ना। Four terms in GP, four terms in GP, five terms जो हैं वो A by R cube, A by R square, है ना, A by R, A, A R, हाँ A R square, A R square से ही कर दो, A R square, A A, A by R square, A by R, A और ए आर, और एक हो गई ए आर स्क्वायर। ये होगी हमारी five terms, five terms in GP, है ना। इसके इधर ए आर स्क्वायर और इस तरफ ए बाई आर स्क्वायर लिख दिया। और इसी प्रकार से कितनी भी टर्म्स जीपी में माननी पड़े मान सकते हैं अपन, ठीक है। अगर कोई हमें कहता है कि तीन नंबर जीपी में है, if A B and C are in GP, तो हम उसको बोलेंगे तभी संभव है जब बी बाय ए की वैल्यू सी बाय बी के बराबर आई होगी, मतलब बी स्क्वायर आपका ए सी के बराबर होगा, मिडल टर्म का स्क्वायर ए इंटू सी के बराबर होना चाहिए, ठीक है। एक और बात देख लेते हैं, जनरली ज्योमेट्रिक मीन की जब बात करते हैं तो पॉजिटिव नंबर्स के बीच में की जाती है, है ना। Geometric mean between two positive, two positive numbers A and B, दो पॉजिटिव नंबर्स हैं ए और बी, ये है ए और बी, है ना, दो पॉजिटिव नंबर्स हैं। ज्योमेट्रिक मीन इनके बीच में एक ऐसी वैल्यू होती है जी सच that ये सीक्वेंस क्या बन जाए, जीपी बन जाए। और अभी हमने देखा वो जी जो है उसका स्क्वायर करने पे ए बी के बराबर आएगा, है ना। तो जी किसके बराबर आएगा, रूट ए बी के। तो दो पॉजिटिव नंबर्स का geometric mean root A B होता है, और नंबर्स जीपी में है तो जी स्क्वायर तो ए बी के बराबर होगा ही होगा, ठीक है। अगर मान लो कोई हमको बोलता है कि दो नंबर्स हमारे पास हैं, ए है बी है, इसके बीच में हमें एन टर्म्स डालनी है, इसके बीच में हमें एन टर्म्स डालनी है सच that कि ये जो रिजल्टिंग सीक्वेंस है ये जीपी बन जाए। तो एक बात तो अपने को नोट करनी है कि ये जो एन टर्म्स जो डाली हैं इनको बोलते हैं एन ज्योमेट्रिक मीन्स, और ऐसी भाषा का प्रयोग किया जाता है कि n geometric means are inserted, are inserted between, are inserted between two numbers, Two numbers A and B, दो नंबर्स ए और बी के बीच में एन ज्योमेट्रिक मीन्स को इंसर्ट कर दिया है, इस भाषा का प्रयोग करते हैं। तो अगर कर ही दिया है और कोई पूछे इनकी वैल्यूज क्या होंगी तो हमें इसका कॉमन रेशियो पता होना चाहिए, ठीक है। तो ये एन टर्म्स हो गई, ये एक एन प्लस वन टर्म्स हो गई टोटल। तो ये जो बी है ये n plus two th term है, है ना। जो term number n plus two th है वो है बी। तो ये हो गया ए आर की power n plus one equal to B, R की power n plus one equal to B by A. तो जो आर है वो बी बाय ए की power one upon n plus one होता है। इस वाली बात को याद रख लेना। अगर ये आर निकल गया फिर जी वन ये निकल जाएगा इजीली, जी वन तो हो गया ए आर, जी टू हो गया ए आर स्क्वायर, यूं करते हुए आप कुछ भी निकलवा लो चाहे, है ना। जी एन हो गया आपका ए आर की पावर एन, ठीक है। हमने जब एन अरिथमेटिक मीन इंसर्ट किए थे तो अरिथमेटिक मीन्स का सम देखा था क्या होता है। अब हम देखना चाहते हैं कि इन एन ज्योमेट्रिक मीन्स का प्रोडक्ट क्या होगा, product of n geometric means. ये जो एन ज्योमेट्रिक मीन्स हैं इनका प्रोडक्ट क्या होगा। तो यार जो प्रोडक्ट होता है वो होता है G one into G two into G three करते करते जी एन तक की कहानी, ठीक है। प्रोडक्ट को लिखने का, प्रोडक्ट को लिखने का एक और सिंबल भी होता है, ऐसे लिख देते हैं पाई जी आई, आई की वैल्यू वन से लेकर के एन। जैसे समेशन के लिए सिग्मा का इस्तेमाल किया जाता है, प्रोडक्ट के लिए पाई का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। तो मैं आपको ये कहना चाहता हूं कि जो प्रोडक्ट पाई जी आई अगर आप निकालना चाहते हैं तो पाई जी आई देखो क्या होगा, ये जो प्रोडक्ट है इसको देखते हैं भाई। मैंने क्या किया, इन दोनों का प्रोडक्ट कर दिया जी वन जी एन का, तो जी वन जी एन का प्रोडक्ट तो ए बी के बराबर है, अरे है कि नहीं है। तो इन दोनों का जो प्रोडक्ट है वो हो गया ए बी, फिर इन दोनों का भी कितना होगा और इन दोनों का भी A B, A B into A B into A B कितनी बार आएगा, एन बाई टू बार ही आएगा। तो यहां से फीलिंग आ गई होगी, पावर कर दी एन बाई टू। अरे समझ में आ रही कि नहीं आ रही? ए बी की पावर एन बाई टू, ये बात समझ आ गई। ए बी की पावर एन बाई टू को मुझे बताओ, अगर ये बाई टू हटा करके अगर मैं यूं लिख दूं रूट ए बी तो कोई समस्या तो नहीं है।
रूट ए बी की पावर एन हो गया। रूट ए बी की पावर एन को अगर मैं बोल दूं सिंगल ज्योमेट्रिक मीन की पावर एन, तो बात एकदम सही है क्या? तो एन ज्योमेट्रिक मीन्स का प्रोडक्ट सिंगल ज्योमेट्रिक मीन की पावर एन होता है और एन अरिथमेटिक मीन्स का sum single arithmetic mean into n होता है। ये बात भी अपने को समझ में आ गई। समझ में आ गई तो बहुत ही अच्छी बात है, याद कर लेंगे। ठीक है, ये जो है, ये वाली जो स्टेटमेंट है, है ना, ये अपने को याद हो जाना चाहिए। इधर से तो ये वाला फॉर्मूला पता होना चाहिए, ये वाला फॉर्मूला है ये एकदम पता होना चाहिए आर निकालने का। तो कितना इंटरेस्टिंग फॉर्मूला है ये है, बी बाय ए की power one upon n plus one, और डी निकालने का फॉर्मूला क्या था, b minus a upon n plus one. वहां पे भी टर्म्स ऐसी ही थी, यहाँ बी बाय ए है तो उधर बी माइनस ए था। यहाँ पावर में है डिनोमिनेटर में एन प्लस वन, वहां पे वैसे ही डिनोमिनेटर में एन प्लस वन था। तो मिलते जुलते फॉर्मूले हैं, याद करने में आसानी रहती है। तो ये हमने इंपॉर्टेंट पॉइंट सारे लिख दिए हैं ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन के बारे में, G P के बारे में। हम फिर इनके ऊपर सवाल करेंगे, ठीक है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखिए आप यहां से लिखे हैं, लिख लीजिए अपनी कॉपी में।
तीनों सवाल बहुत बेसिक बेसिक से सवाल है ना, बट इसमें आप बहुत कुछ सीख सकते हो। जैसे पहला सवाल, अ, बहुत ही सिंपल सवाल है, फोर सक्सेसिव टर्म्स हमें G P की फाइंड आउट करनी है और हमें कुछ ना कुछ आपस में रिलेशन दे रखा है। तो आपके माइंड में सबसे पहले यही आएगा जब भी आप फोर टर्म्स देखोगे कि मैं a upon R cube, a upon R, A R और ए आर क्यूब मान लूँ। वो बेसिकली हम क्यों लेते थे? कैलकुलेशन को ईजी करने के लिए, है ना। और वो वहाँ लेते हैं जहाँ पे हमें प्रोडक्ट दे रखा हो, क्योंकि चार टर्म का प्रोडक्ट दे रखा हो उस तरह से हम लेंगे तो आर कैंसिल आउट हो जाएगा और ए बच जाएगा और ए की वैल्यू डायरेक्ट मिल जाती है। यहाँ पे ऐसा कुछ तो गिवन नहीं है, तो आप वो टर्म्स लोगे तो भी आंसर आ जाएगा। आप बेसिक चार टर्म्स ले लो, A, A R, A R square और ए आर क्यूब भी ले सकते हो, है ना। ऐसा नहीं हो सकता कि वो लेने से आंसर नहीं आएगा, आ जाएगा। बट जब हमें प्रोडक्ट नहीं दे रखा हो तो आप कोई भी चार टर्म्स ले लो, फिर उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। जब हमें उन चार टर्म्स का प्रोडक्ट दे रखा हो तो वो टर्म्स लेंगे तो बहुत ईजीली सोल्व हो जाएगा, अदरवाइज तो हम बहुत ईजीली वैसे भी सोल्व कर सकते हैं। और यहाँ पे क्या दे रखा है कि सेकंड टर्म इज स्मॉलर, वो लार्जर, इसमें भी बहुत कन्फ्यूजन होता होगा, सबको तो नहीं बट कुछ कुछ को कन्फ्यूजन होता होगा। तो इस कन्फ्यूजन को कैसे दूर करना है वो भी मैं आपको बता दूंगा। पहले तो ले लेते हैं फोर टर्म्स ले लेते हैं कोई भी, है ना। पहले कोई भी फोर टर्म्स ले लेते हैं। Let four terms open GP, open a GP.
A, A R, A R square और ए आर क्यूब। ठीक है, चार टर्म्स ले ली। अब सबसे पहला रिलेशन क्या दे रखा है, second term is smaller than first by thirty five, मतलब फर्स्ट और सेकंड में आपस में रिलेट किया गया है, फर्स्ट और आपस में सेकंड को रिलेट किया गया है। एक बार के लिए दोनों को क्या लिख लो, बराबर लिख लो, क्या ये बराबर है? अब आप देखो कि छोटा कौन सा है या बड़ा कौन सा है, एक आइडेंटिफाई कर लो। दोनों में आपस में रिलेशन दे रखा है, दोनों को बराबर लिख लिया, क्या ये बराबर है? नहीं, बराबर नहीं है। क्या है? Second term is smaller than first, छोटी कौन सी होगी? सेकंड, बड़ी कौन सी होगी? फर्स्ट। तो कोई भी दो क्वांटिटी मैंने बराबर लिखी है बट बराबर है नहीं, तो बराबर बनाने के लिए छोटे में प्लस करते हैं, बड़े में माइनस करते हैं। तो थर्टी फाइव किधर प्लस करना है ये कंफ्यूजन आपको कभी नहीं होना चाहिए, इधर प्लस करूँ कि इधर प्लस करूँ। इन दोनों में छोटा कौन सा है? ये छोटा है, तो प्लस करना होगा तो थर्टी फाइव इधर प्लस कर दूंगा, और माइनस करना होगा तो ब-, बड़े में से माइनस करेंगे तो बराबर हो जाएगा छोटे के। तो ये कंफ्यूजन कहीं पे भी आपको आगे से क्रिएट ना हो। जिन दो चीज़ों में आपको रिलेट किया गया आपस में, वो उसका एक्सीड कर रहा हो, लेस देन हो रहा हो, ग्रेटर देन हो रहा हो, दोनों को बराबर लिख लो और आप आइडेंटिफाई करो कि छोटा कौन सा है उनमें से। छोटा है सेकंड टर्म, तो छोटी में कुछ वैल्यू प्लस करेंगे तभी वो उसके बराबर हो सकती है बड़ी के। ठीक है, पहला रिलेशन तो ये हो गया। और क्या दे रखा है, third term is larger than fourth by five sixty. Third और फोर्थ में आपस में रिलेट कर रखा है, थर्ड में थर्ड को लिख लिया फोर्थ के बराबर, थर्ड टर्म इज लार्जर, ये दे रखा है, third term is larger, third बड़ी है फोर्थ छोटी है, छोटी में ही प्लस करेंगे कितना, फाइव सिक्सटी। बन की दो इक्वेशंस, ठीक है, इनको सोल्व कर लो। अब इनको सोल्व करने की G.P के अंदर कभी भी हम ए और आर की दो इक्वेशन को सोल्व करते हैं तो सब्स्टिट्यूशन का यूज नहीं करेंगे, उससे थोड़ा लेंदी होगी कैलकुलेशन। यहाँ पे क्या यूज करेंगे, कैंसिलेशन यूज करते हैं हम। कैंसिलेशन कैसे यूज करेंगे, जैसे ये ए और ए आर है, इसको मैं क्या लिख लूँगा, A minus A R is equal to कितना, थर्टी फाइव। इसमें से मैं ए को कॉमन ले लूँ तो क्या आ जाएगा, one minus R equal to thirty five. इधर से ये क्या बन जाएगा, A R square minus A R cube is equal to कितना हो जाएगा, फाइव सिक्सटी। यहाँ से कॉमन ले लूँ क्या, ए आर स्क्वायर कॉमन आ जाएगा तो क्या बचेगा अंदर, वन माइनस आर बचेगा।
is equal to five sixty. One minus R ही आएगा, ठीक। अब इन दोनों को डिवाइड कर दो, इन दोनों को डिवाइड कर दो। डिवाइड करोगे तो लेफ्ट हैंड साइड तो हो जाएगा one minus R A R square one minus R is equal to thirty five by five sixty. Cancellation करेंगे तो ए ए से कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है, ये इससे कैंसिल आउट हो जाएगा। इसको कैंसिल करेंगे तो वन माइनस आर की वैल्यू ज़ीरो तो नहीं हो सकती ना। कोई भी फैक्टर यदि हम न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में कैंसिल आउट करते हैं तो वो नॉन जीरो होना चाहिए, तो one minus R non zero होना चाहिए। ए तो फर्स्ट टर्म में वो वैसे ही नॉन जीरो होगी, बचा क्या one upon R square is equal to, ये इससे कैंसिल आउट हो जाएगा। आपको सवाल दिया होगा तो कैंसिल आउट होगा, वो थर्टी फाइव से कैंसिल आउट होगा कितनी बार, sixteen, sixteen time cancel out हो गया, ठीक है। आर स्क्वायर की वैल्यू कितनी आ गई, सिक्सटीन। आर कितना आ जाएगा, फोर या plus minus four, plus minus four आ जाएगा। ये इसका तरीका रहेगा। आर निकल गया, आर की दो वैल्यू है तो दोनों को चेक करनी पड़ेगी, क्या दोनों होगी, दो होगी तो दो तरह की सीक्वेंस बनेगी, एक होगी तो एक तरह की बनेगी, ठीक है। आर की वैल्यू आप प्लस फोर लें पहले तो ए कितना मिलेगा, हाँ हाँ फ्रैक्शन में आ रहा है तो ये फोर ले ले तो कितना आ जाएगा ए, आर की वैल्यू कितनी आ जाएगी, one minus four, minus three हो गया, thirty five by three minus का हो जाएगा। और आर की वैल्यू क्या लें, माइनस फोर ले तो ए कितना मिलेगा, माइनस फोर लेने पे सेवन आ जाएगी, सेवन आ जाएगा ना, minus minus plus thirty five और ये डिवाइड में फाइव होके आर ए की वैल्यू सेवन आ जाएगी। क्या हुआ, सेवन ही आएगी। देखो one minus minus four plus हो गया, one plus four five, five A की वैल्यू थर्टी फाइव है तो ए कितना हो जाएगा, सेवन हो जाएगा। ए और आर आ गया तो अब आप सीक्वेंस लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये तरीका रहेगा G.P के सवालों में। सब्स्टिट्यूशन यहाँ पे यूज करके निकाल सकते हो, आर की वैल्यू सब्स्टिट्यूट करके ए निकल जाएगा, ए की वैल्यू, बट उसमें कैलकुलेशन लंबी होगी, ठीक है। सेकंड देखो क्या है, इसको कर लेना note. Find the least value of N, जहाँ पे एन अपने को क्या दे रखा है, नेचुरल नंबर, है ना। सवाल में हर जो भी वैल्यू या चीज दे रखी है एट, हाँ। For which sum of series, Sum of series up to n terms exceed nine thousand, मतलब नाइन थाउजेंड से ज़्यादा कब होगा, एन की वैल्यू क्या होगी। तो पहले तो क्या करते हैं, सम निकाल सकते हैं हम, वन थ्री थ्री का स्क्वायर थ्री की पावर थ्री से लेके एन टर्म्स तक हमें गिवन है यहाँ पे ना। इस सीक्वेंस का या इस, अ, सीरीज का सम निकालना है कहाँ तक, एन टर्म्स तक, और एन की वैल्यू बतानी है कि उसका सम नाइन थाउजेंड से बड़ा हो जाए। तो पहले तो सम निकाल देते हैं एस एन। क्या होगा formula, A into A into three की power n minus one upon three minus one, ये हो गया। ये सम एस एन एक्सीड करना चाहिए किससे, नाइन थाउजेंड से बड़ी वैल्यू होनी चाहिए इसकी, इसकी वैल्यू नाइन थाउजेंड से बड़ी होनी चाहिए, वो एन निकालना है अपने को। तो थ्री की power n minus one upon ये कितना हो जाएगा, टू। क्या हम यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई कर सकते हैं? कर सकते हैं, क्योंकि हमें टू की वैल्यू पता है, पॉजिटिव है, कांस्टेंट है। तो थ्री की पावर एन माइनस वन हो जाएगा ग्रेटर देन एटीन थाउजेंड, और यहाँ से निकलेगा थ्री की पावर एन की वैल्यू होनी चाहिए ग्रेटर देन एटीन थाउजेंड वन। ठीक है, अब इसको सोल्व करने का तरीका क्या होगा, हमें यहाँ पे थ्री की पावर्स लिखनी आनी चाहिए या तो, बट हमें एग्जैक्ट तो वैल्यू पूछी नहीं है, तो इसका मतलब ये तो श्योर हो गया कि ये थ्री की पावर में तो नहीं है, हमें तो इसीलिए तो लीस्ट वैल्यू पूछा है। तो हमें यहाँ पे वैल्यू निकाल निकाल के देखनी है, यहाँ पे वैल्यू निकाल निकाल के देखनी है आपको, कुछ तो आपको याद होगी, जैसे थ्री की पावर फोर कितना होता है, एटी वन है ना, और थ्री की पावर फाइव टू फोर्टी थ्री, थ्री की पावर सिक्स सेवन ट्वेंटी नाइन होती है ना। अब थ्री की पावर सेवन निकालूंगा तो ये थ्री से मल्टीप्लाई होगा, तो आप एग्जैक्ट मत निकालो ना पेपर में, अप्रोक्स लिख लो, है ना। फिर एट निकालेंगे तो कितना आ जाएगा, अप्रोक्स लिख लिया, एग्जैक्ट मत निकालो, अप्रोक्स निकालना है ना अपने को। तो थ्री की पावर नाइन करूंगा तो कितना आ जाएगा, एटीन थाउजेंड, इसको मान लो मल्टीप्लाई, ये अप्रोक्स निकाला है मैंने ना, ये वैल्यूज अप्रोक्सीमेटली एग्जैक्ट निकालने की अपने को ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमें बस ये पता करना है कि एटीन थाउजेंड से बड़ा कब हो जाएगा। एटीन थाउजेंड से बड़ा कब है, जब एन की वैल्यू क्या है, नाइन, मतलब एन की वैल्यू नाइन या नाइन से बड़ी होगी ना तो उसका सम एटीन थाउजेंड वन से बड़ा होगा। बट हमें पूछा क्या है, लीस्ट पूछा है, आंसर इसका टेन भी हो सकता है, इलेवन भी हो सकता है, बट लीस्ट पूछा है तो नाइन आंसर हो जाएगा हमारा।
समझ में आ गया? तो इस तरह की जो इनइक्वलिटीज़ हैं उनको ऐसे ही सोल्व किया जा सकता है। लोग लोगे तो लोग में वैल्यू निकालनी नहीं आती ना, हमने सीखी है, हमने तो वही लोग में वैल्यू निकालना सीखी है ना जो बेस और पावर नंबर में आपस में कुछ ना कुछ पावर का रिलेशन हो। यहाँ तो ये है ही नहीं ऐसा रिलेशन। तो बस आपको इस इनइक्वलिटी को सोल्व करना हो तो हमें यहाँ पे क्या बताना है, एन की वैल्यू बतानी है कि कब ये इससे बड़ा होगा। तो जब ये वैल्यू नाइन या नाइन से बड़ी होगी तब इसकी पूरी वैल्यू एटीन थाउजेंड से बड़ी होगी। तो ये कैलकुलेशन आपको स्मार्टली करनी है ना, इसमें आपको टाइम वेस्ट नहीं करना कि सेवन ट्वेंटी नाइन को थ्री से मल्टीप्लाई कर रहे हो, फिर जो वैल्यू आई उसको थ्री से कर रहे हो। अप्रोक्सीमेटली देख लो ना, क्योंकि थ्री से मल्टीप्लाई हो रहा है तो बहुत बड़ी बड़ी वैल्यू आएगी यहाँ पे, बहुत बड़ी बड़ी वैल्यू आएगी तो हमें यहाँ से आइडिया लग जाएगा। ऐसा नहीं होगा कि एट और नाइन में कंफ्यूजन होगा, ऐसा क्रिएट नहीं होगा यहाँ पे, क्योंकि वैल्यू क्या है, थ्री टाइम्स हो रही है। क्लियर है ये? ठीक है। लास्ट वन थर्ड क्या है देखो, अगला है the sum of an infinite number of terms of a GP. Infinite GP का सम दे रखा है हमें fifteen and sum of their squares, मतलब उसी जीपी के हर टर्म को स्क्वायर कर दिया जाए तो उनका सम आ रहा है फोर्टी फाइव। तो हमें मतलब दो बार इनफाइनाइट जीपी का सम लगाना है यहाँ पे, है ना। थर्ड में तो दे रखा है कि एक जीपी है A plus A R plus A R square करके इनफाइनाइट टर्म्स तक है, उसका सम कितना है फिफ्टीन एंड उनके स्क्वायर्स का मतलब ए स्क्वायर ए आर का स्क्वायर, ये कितना दे रखा है फोर्टी फाइव दे रखा है। ये सम निकालना हमें आता है, फॉर्मूला क्या होता है, formula A upon one minus R, सबको पता है ना। A upon one minus R की वैल्यू कितनी आ गई, फिफ्टीन आ गई। ठीक है, इक्वेशन नंबर वन। यहाँ से क्या मिलेगा अपने को, पहली टर्म क्या है A square, common difference common ratio कितना हो जाएगा इनका, आर स्क्वायर हो जाएगा। यदि टर्म को स्क्वायरिंग की है तो कॉमन रेशियो भी स्क्वायर हो जाएगा, कितना हो जाएगा फोर्टी फाइव। अब फिर से यहाँ पे कैलकुलेशन को आप इजी बना सकते हो, वो आप पे डिपेंड करता है कैसे। स्क्वायरिंग करके सोल्व कर लो, सब्स्टिट्यूशन करोगे तो कैलकुलेशन लंबी होगी। मैंने क्या बोला, एलिमिनेट करना है कैंसिलेशन से। यहाँ ए स्क्वायर है, यहाँ पे ए है, यहाँ वन माइनस are है, यहाँ तो ए को कैंसिल आउट करना हो तो यहाँ पे इसका स्क्वायर कर दें, तो इसका स्क्वायर करने से हमें क्या मिलेगा, A square one minus R का whole square is equal to क्या मिल जाएगा, टू ट्वेंटी फाइव। अब मैं थ्री और वन को डिवाइड कर, थ्री और टू को डिवाइड कर दूं तो ए स्क्वायर गायब हो जाएगा, बचेगा क्या आर, वहां से आर की वैल्यू निकल जाएगी। तो यदि मैं थ्री डिवाइडेड बाई टू करूं तो ए स्क्वायर से ए स्क्वायर कट गया, ये नीचे आ जाएगा और ये नीचे वाला ऊपर चला जाएगा, ये तो पता होगा आपको।
है ना। ये हो जाएगा one minus R square upon one minus R का होल स्क्वायर। इधर टू ट्वेंटी फाइव और इधर फोर्टी फाइव, ये कटेगा ना, कितनी टाइम्स, फाइव टाइम्स कट रहा है। यहाँ पे भी कैंसिलेशन होगा। इसको क्या लिख सकता हूँ मैं, वन माइनस आर स्क्वायर को वन माइनस आर और वन प्लस आर लिख सकते हैं। यस, वन माइनस आर का whole square is equal to five. एक इससे ये कट गया और हमें पता ही है ये तो वैसे ही नहीं होता, इनफाइनाइट जीपी में आर वन के बराबर नहीं होता, माइनस वन से वन के बीच में होता है, जीरो तो वैसे ही नहीं होता आर, तो are not equal to one है यहाँ पे वैसे ही, तो ये कैंसिल आउट भी हो गया, तो बचा क्या, one minus R one plus R upon one minus R equal to five, one plus R is equal to five minus five R. ये इधर आएगा, ये इधर चला जाएगा, तो क्या हो जाएगा six R equal to four, R equal to two by three. R की वैल्यू टू बाई थ्री आ गई, तो यहाँ पे पुट कर दे आर की वैल्यू को, one minus two by three कितना हो जाएगा, ए की वैल्यू फाइव आ जाएगी। यहाँ से सोल्व करोगे तो ए की वैल्यू फाइव आ जाएगी। ए फाइव आ गया, आर टू बाई थ्री है तो एस फाइव तो बहुत इजीली निकाल सकते हो। तो ये जो है ना, यहाँ पे थोड़ा ध्यान रखना है आपको ना, कैंसिलेशन डिवाइड करके है ना, एक वेरिएबल को कैंसिल आउट कर देंगे तो इजी हो जाएगा सोल्व करना। आगे और सवाल, एक स्टैंडर्ड सवाल है जो तो बहुत बार पूछा गया, फिर पूछा जाएगा। Question number four, if A N equal to nth term of a GP, A N को यहाँ nth term of GP ये इंफॉर्मेशन दे देते हैं ना, GP, and A one plus A two plus A three is equal to thirteen and A one square plus A two square plus A three square is equal to ninety one, find A thirty. JEE main में ये सवाल काफ़ी बार पहले भी पूछा जा चुका है और भी पूछा जा सकता है, क्योंकि ऐसे सवालों में सारे बच्चे अटेम्प्ट करेंगे, कैलकुलेशन में इसमें फंस जाते हैं बच्चे, तो करो अटेम्प्ट, पता लगेगा एक बार। मतलब ये दे रखा है sum of three terms and उनके स्क्वायर का सम। अभी तक हो जाना चाहिए था। देखो ए एन दे रखा है nth term, nth term of GP, तो ए वन का मतलब फर्स्ट टर्म, ए टू का मतलब सेकंड टर्म, ए थ्री का मतलब थर्ड टर्म हो जाएगा। तो यहाँ दे रखा है sum of first three terms, यहाँ पे दे रखा है उनके स्क्वायर्स का सम। तीन टर्म्स माननी है, प्रोडक्ट नहीं दिया तो आप ए, ए आर और ए आर स्क्वायर मान सकते हो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो मान लेते हैं let A one is equal to A, A two equal to A R और A three equal to A R square. यहाँ पे पुट करें तो A plus A R plus A R square किसके बराबर हो जाएगा, थर्टीन के बराबर हो जाएगा। ए कॉमन आ जाएगा तो क्या बन जाएगा ये R square plus R plus one is equal to thirteen. ठीक है, वहां पे वैल्यू पुट करें तो A square, A square R square और ए स्क्वायर आर की power four is equal to कितना हो जाएगा, नाइन्टी वन हो जाएगा। यहाँ से ए स्क्वायर कॉमन ले ले तो क्या आ जाएगा, one plus R square plus R की power four is equal to ninety one. A और आर में दो इक्वेशन है, दोनों को सोल्व करने का तरीका क्या होगा, कैंसिलेशन करना है। यहाँ ए स्क्वायर है, यहाँ पे ए है, तो क्या करना है, इसका स्क्वायर करना है। इसको मैं स्क्वायर कर दूँ तो ए स्क्वायर क्या हो जाएगा, one plus R plus R square की power two is equal to thirteen का स्क्वायर वन सिक्सटी नाइन हो जाएगा। अब इन दोनों को डिवाइड कर दे, इसको इक्वेशन नंबर वन और इसको इक्वेशन नंबर टू बोलूँ मैं, और यहाँ पे वन डिवाइडेड बाई टू करूँ तो ए स्क्वायर से तो ए स्क्वायर कैंसिल आउट हो गया। यहाँ क्या आ गया, one plus R plus R square की power two divided by one plus R square plus R की पावर फोर इज इक्वल टू, ये कैंसिल आउट हो जाएगा ना थर्टीन से, ये थर्टीन इंटू थर्टीन लिखा हुआ है, ये थर्टीन इंटू सेवन लिखा हुआ है, तो कट गया। इस फैक्टर के बारे में आपने पहले भी देखा होगा, नहीं देखा है तो फिर आप लिख लो इसको, आर की power four plus R square plus one, R square plus R plus one और R square minus R plus one, इसके दो फैक्टर्स होते हैं। बहुत जगह काम में आता है ये ना, डिफ्रेंशिएशन में भी काम में आता है, इंटीग्रेशन में भी काम में आता है, यहाँ पे भी काम में आता है। तो इसका मतलब इसका एक फैक्टर इसके साथ कैंसिल आउट हो जाएगा ना, तो इसको मैं आगे लिखूँ तो ऐसे लिख सकता हूँ, one plus R plus R square की power two is upon one plus R plus R square और one minus R plus R square is equal to क्या हो जाएगा, थर्टीन बाई एक, ये इसके साथ कैंसिल आउट हो गया तो ये हो गया one plus R plus R square upon one minus R plus square is equal to thirteen by seven.
अब ये क्वाड्रेटिक बच गई बस। क्वाड्रेटिक को सोल्व करो तो क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो तो seven plus seven r plus seven r square is equal to thirteen minus thirteen r plus thirteen r square हो गया। इन सबको उधर ले जाऊं तो thirteen r square minus seven कितना हो जाएगा, six r square minus thirteen r और माइनस सेवन आर कितना हो जाएगा, माइनस का ट्वेंटी, और थर्टीन माइनस सेवन कितना हो जाएगा, प्लस का six equal to zero. Two से कैंसिल आउट हो रहा है क्या, तो इसको कैंसिल आउट कर देते हैं। इसके फैक्टर कर सकते हो easily, three r minus one और आर माइनस थ्री इसके फैक्टर हो जाएंगे आप करोगे तो। टेन आर को नाइन आर माइ आर लिख सकते हैं, माइनस नाइन आर और माइनस का आर लिख सकते हैं। इधर से थ्री आर को कॉमन लेंगे हम तो आर माइनस थ्री बचेगा, इधर से वन कॉमन लेंगे तो आर माइनस थ्री बचेगा, थ्री आर माइनस वन और आर माइनस थ्री। तो आर की वैल्यू क्या क्या आ गई, वन बाई थ्री और थ्री, दो वैल्यूज आ गई। दो आर होंगे तो उसके हिसाब से दो ए हो जाएंगे। क्या है हमारे पास, ये है ना ए प्लस ए आर, इसको ही लिख लेते हैं। A one plus r plus r square की वैल्यू कितनी है, थर्टीन है। जब आर की वैल्यू वन बाई थ्री लें तो a one plus one by three plus one by nine is equal to thirteen आ जाएगा। यहाँ से सोल्व करें तो थर्टीन बाई नाइन हो जाएगा ये। एलसीएम ले ले तो nine, nine plus three plus one, thirteen से थर्टीन कट गया तो ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी, जब आर वन बाई थ्री होगा तो ए आ जाएगा नाइन, और जब आर थ्री होगा तो ए कितना आ जाएगा, वन आ जाएगा ना। जब आर की वैल्यू थ्री रखेंगे तो nine plus three, twelve plus one thirteen, thirteen से थर्टीन कैंसिल आउट हो गया तो ए की वैल्यू वन आ गई। अब हमें जो पूछा है बता सकते हैं, इसके बाद तो कुछ भी पूछा जा सकता है आपसे। ए थर्टी पूछा है तो ए थर्टी लिख दो। ए थर्टी लिखने में क्या होगा, दो तर, दो बार लिखना पड़ेगा ना, एक बार जब आर की वैल्यू वन बाई थ्री और ए नाइन है, और एक बार जब आर की वैल्यू थ्री और ए वन है। तो ए लिख दिया nine into r raise to power, r कितना है one by three, one by three, तो one minus one by three की पावर कितना लिख देंगे, ट्वेंटी, थर्टी सॉरी, और यहाँ पे कितना आ जाएगा one minus one by three. ठीक है, ये सोल्व हो जाएगा आगे। और ए थर्टी की एक वैल्यू क्या आ जाएगी, ए की वैल्यू वन है, थ्री की power thirty minus one upon three minus क्या, अच्छा सम का फॉर्मूला लिख दिया, सॉरी सम नहीं निकालना ना अपने को, तो टर्म निकालनी है। तो ए इंटू आर की पावर एन माइनस वन हो जाएगा। ए थर्टी कितना हो जाएगा हमारा, A thirty A into A कितना है nine into one by three की पावर थर्टी, थ्री की पावर टू और यहाँ पे कितना है थ्री की पावर थर्टी, थ्री की पावर ट्वेंटी एट हो जाएगा ना। ऊपर थ्री की पावर टू है, नीचे थ्री की पावर थर्टी लिखा। अच्छा सॉरी सॉरी सॉरी, आर की पावर एन माइनस वन होगा तो ट्वेंटी नाइन आएगा ना ये, यस। तो यहाँ पे कितना आ जाएगा वन अपॉन थ्री की पावर ट्वेंटी सेवन आ जाएगा। इधर से ए थर्टी लिखेंगे तो ए इंटू आर की पावर ट्वेंटी नाइन आ जाएगा, तो दो वैल्यूज आ जाएगी ए थर्टी की। तो ये स्टैंडर्ड प्रॉब्लम है, ध्यान रखना इसको कैसे सोल्व। क्या बेटा पावर फोर में इक्वेशन बने तो कैसे सोल्व करेंगे? जेई के अंदर क्वाड्रेटिक और क्यूबिक आती है, पावर फोर में आती है तो या तो वो परफेक्ट स्क्वायर बन जाती है। जैसे इसको सोल्व कैसे किया गया है, इसको सोल्व कैसे किया है, इसको परफेक्ट स्क्वायर बना के किया है। यहाँ पे ना आर स्क्वायर प्लस कर दिया और माइनस कर दिया, मतलब रैंडम फोर डिग्री की इक्वेशन आपको सोल्व करने के लिए नहीं दी जाएगी। रैंडम कुछ भी लिख के दे दिया और बताओ एक्स की वैल्यूज क्या होगी, वैसा कभी नहीं दिया जाएगा आपको ना। इसको भी सोल्व, ये फैक्टर बने कैसे ये पता होगा ना, इसमें आर स्क्वायर प्लस क्या और माइनस क्या, क्योंकि ए स्क्वायर और बी स्क्वायर है, यहाँ पे टू ए बी बन जाए तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर बन जाता है, तो वहाँ से A square minus B square A plus B और ए माइनस बी से हो जाता है। थ्री डिग्री तक की आपको सॉल्व करने के लिए दी जा सकती है। उसमें पहला हिट एंड ट्रायल से देखना पड़ेगा आपको फैक्टर, उसके बाद आपको डिवाइड करके देखना पड़ेगा। ठीक है, नोट करना ही है कि खुद करोगे, खुद कर लोगे ना ये, ठीक। इसके बाद G P के अंदर कुछ सीक्वेंस आपको ऐसी दी होगी जो आपको G P में दिखेगी नहीं, बट उनको कन्वर्ट किया जा सकता है G P में, है ना। तो ऐसी कुछ सीक्वेंस होती है जो कन्वर्टिबल टू G P होगी। किस तरह की दिखेगी ये देखो, आपको देखते ही पता लग जाएगा। वैसे जैसे कि मान लो आपको दे दिया x equal to point four two three, ये तो आपने नाइन्थ टेंथ क्लास में भी सीखा होगा इसकी वैल्यू कैसे निकालते हैं, बट ये एक G P है। ये G P कैसे है देखो, point four two three repeat हो रहा है ना, तो two three two three two three ऐसे चलता रहेगा।
तो पॉइंट फोर टू थ्री की वैल्यू जैसे नाइन टेंथ क्लास से निकाले तब तो क्या करेंगे, हंड्रेड से मल्टीप्लाई करके माइनस कर देंगे तो आ जाएगा, बट उसको G P से भी निकाला जा सकता है। अब देखो point four two three two three two three repeat कर रहा है। अब G P बनाना हो तो इसको मैं कैसे लिख दूं, देखो जैसे एक तो लिख दिया मैंने पॉइंट फोर, अब इस पॉइंट फोर में क्या प्लस करें, पॉइंट टू थ्री ऐड करें तब ये आएगा, या पॉइंट जीरो टू थ्री ऐड करें, पॉइंट जीरो टू थ्री, क्योंकि देखो मैं इसको इधर लिख रहा हूँ, पॉइंट फोर लिखा, फिर पॉइंट जीरो टू थ्री लिखा, फिर क्या लिखूंगा point zero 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 two three, point zero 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 two three. अब यदि इन सबको मैं प्लस करूंगा तो क्या वैल्यू आएगी, यही वैल्यू आएगी जो यहाँ लिखी गई है, point zero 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 two three. अब इन्हीं को ऐड कर दो, two three two three two three ये आ जाएगा और यहाँ पे फोर आ जाएगा। तो ये जो लिखा हुआ था इसको मैंने एज ए सम लिख दिया, point four two three two three को एज ए सम में लिख दिया। अब ये तो होगी इस, ये फोर पॉइंट फोर तो अलग से हो गया, और यहाँ पे देखो क्या G P बन रही है क्या, ये क्या लिखा हुआ है ट्वेंटी थ्री बाई टेन की पावर थ्री, ये क्या लिखा हुआ है ट्वेंटी थ्री अपॉन टेन की पावर फाइव। डेसिमल को हटा दिया तो नीचे जीरो लग जाएंगे, तीन के बाद था तो तीन जीरो, पाँच के बाद था तो पाँच जीरो लग गए। ट्वेंटी थ्री अपॉन टेन की पावर कितना हो जाएगा सेवन। और ये कौन सी G P है, इनफाइनाइट तक चलती रहेगी, खत्म तो होगी नहीं। तो क्या यहाँ पे हम इनफाइनाइट G P का फॉर्मूला लगा सकते हैं? ट्वेंटी थ्री को कॉमन ले लेंगे यहाँ से, तब जाके G P बनेगी, है ना। ट्वेंटी थ्री को कॉमन लिया तो ये बन गया वन अपॉन टेन की पावर थ्री, इसको भी कॉमन ले सकते हैं वैसे, टेन की पावर थ्री भी कॉमन आ जाएगा, तो स्टार्टिंग कहाँ से हो जाएगी वन, वन अपॉन टेन की power two, one upon ten की पावर थ्री कॉमन आने पे टू, यहाँ फोर आ जाएगा, ये इनफाइनाइट तक चलती रहेगी। अब फॉर्मूला लगा दो, four plus twenty three by ten की power three A upon one minus R, A कितना है इसका one, one minus common ratio कितना है one by hundred, one by hundred हो गया ये, ठीक। आगे सोल्व करें तो क्या हो जाएगा, ये पॉइंट फोर है यहाँ पे, point four plus twenty three upon ten raise to power three, यहाँ पे एलसीएम लेके सोल्व करें तो देखो ये एलसीएम हंड्रेड आ जाएगा, हंड्रेड माइनस वन हो जाएगा नाइन्टी नाइन, और ऊपर कितना चला जाएगा टेन की पावर टू चला जाएगा ऊपर।
ये हो जाएगा टेन की पावर टू, ये हंड्रेड ऊपर चला जाएगा तो टेन की पावर टू, इससे कट गया ये, ये हो गया four by ten plus twenty three by कितना हो जाएगा nine ninety, nine ninety LCM आ गया तो नाइन्टी नाइन को फोर से मल्टीप्लाई करें तो कितना आ जाएगा थ्री नाइन्टी सिक्स, नाइन्टी नाइन को फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा three ninety six plus twenty three, कितना हो जाएगा फोर नाइनटीन बाई नाइन नाइन्टी। बस मैंने ये करके दिखाया है, इस तरह का सवाल आ जाए तो हमें करना तो वैसे ही सोल्व है, मान लो सवाल पूरा तो नहीं आएगा बट कहीं यूज आ जाए इसका कि इसकी एग्जैक्ट वैल्यू निकालनी कितनी होगी, मतलब पी बाई क्यू की फॉर्म में रिप्रेजेंट करना है इसको, ये पी बाई क्यू की फॉर्म में आ गया बस। बस जस्ट बताने के लिए मैंने ये सोल्व करवाया है कि ये भी एक तरह से जीपी है, इसकी वैल्यू निकालना मतलब जीपी में कन्वर्ट करके निकाला जा सकता है। ये इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बस इन जो सेकंड टाइप पढ़ेंगे ना वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। एक बार फटाफट से नोट कर लो इसको, लिख लिया। सेकंड टाइप की आपको कैसे देखने को मिलेगी, जैसे आपको निकालना है sum one plus one one plus, इसका सम निकालना हो तो, है ना, ये भी जेईई मेन में बहुत बार पूछा गया और पूछा जा सकता है ना। अब तो आपके इतने सारे पेपर होते हैं ना, तो किसी न किसी के आ सकता है। पहले तो क्या एक ही पेपर होता था तो एक ही सवाल पूछा जाएगा, अब तो चार अटेम्प्ट, हर अटेम्प्ट में छः से सात शिफ्ट्स, तो एक chapter से कम से कम चालीस पचास सवाल बन जाते हैं, तो उसमें ये सवाल तो बनेगा बनेगा, तो जिसकी किस्मत अच्छी होगी उसके आ जाएगा। इस बार भी इस तरह का कुछ एक्सप्रेशन आया था, आप में से किसी का आया है कि नहीं पता नहीं। तो कुछ बच्चे तो इसको यहाँ से डायरेक्ट ही सोल्व कर देते। क्या ये अभी जीपी दिख रही है क्या? अभी तो जीपी नहीं है, क्योंकि इनको डिवाइड करके देखोगे तो कॉमन रेशियो तो सेम नहीं आएगा। तो कैसे सोल्व करते हैं, किस किस को आता है ये सोल्व करना? अच्छा आपको आता है। क्या करेंगे, पहले नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे, है ना, पहले इसको नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे तो नाइन से मल्टीप्लाई करने पे ये बन जाएगा nine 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 nine, इस तरह से बन जाएगा। नाइन से मल्टीप्लाई करने का रीज़न क्या था, जीपी बनाना है तो वन को वन रख दें और इलेवन को यदि मैं टेन प्लस वन रख दूं तो ये इस तरह से बन सकता है। वैसे one ten plus one फिर इसको मैं hundred plus ten plus one रखूं तो काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड बन जाएगा ये। अभी काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड बन जाएगा ना इसको, जैसे वन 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 तो आते रहेंगे बट उनको काउंट नहीं कर पाएंगे क्योंकि फिर इसको अलग तरह से लिखना पड़ेगा। इसीलिए इसको नाइन से मल्टीप्लाई कर दिया मैंने पहले। अब नाइन से मल्टीप्लाई करने के बाद मैं टेन को क्या लिख सकता हूँ, सॉरी नाइन को क्या लिख सकता हूँ, टेन माइनस वन लिख सकता हूँ। नाइन्टी नाइन को क्या लिख सकता हूँ मैं, हंड्रेड माइनस वन लिख सकता हूँ। नाइन नाइन्टी नाइन को क्या लिख सकता हूँ, थाउजेंड माइनस वन लिख सकता हूँ, है ना। नाइन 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 को क्या लिख सकते हैं, टेन थाउजेंड माइनस वन लिख सकते हैं। ऐसे चलता रहेगा। जब पहली टर्म है तो टेन की पावर कितनी है यहाँ पे, टेन की पावर वन माइनस वन, टेन की पावर टू माइनस वन, टेन की पावर थ्री माइनस वन, टेन की पावर फोर माइनस वन, ऐसे चलते चलते क्या आ जाएगा, टेन की पावर एन माइनस वन आ जाएगा ना। पहली टर्म में टेन की पावर वन है तो एनथ में क्या हो जाएगी, टेन की पावर एन हो जाएगी। अब यदि मैं काउंट करना स्टार्ट करूँ तो वन वन वन, या ऐसा बोले कि minus one minus one minus one कितनी बार है, एन टाइम्स है, minus one minus one n times है तो माइनस एन हो जाएगा। और यहाँ पे क्या होगा, टेन की पावर वन, टेन की पावर टू से लेके टेन की पावर एन, ये एक G P बन गई और इधर हो गया माइनस का एन, और इधर नाइन एस की वैल्यू है, है ना। जल्दीबाजी में ये नाइन रह जाता है पीछे, रहा होगा इस बार भी बहुत सारी चीज़ें आपको पता होगा, तो ये ध्यान रखना है आपको ना। तो इसके कुछ आप रूल बना लिया करो ना, जब तक अपनी आदत नहीं बनाओगे ना किसी चीज़ की तब तक वो फॉलो नहीं हो सकती। आप ऐसा सोचते हो कि मैं पेपर में जाके ऐसे कर लूँगा वैसे कर लूँगा, वो नहीं होगा। एक आदत ये बना लो कि सवाल सोल्व किया आपने, आंसर आया, क्या जो हमने आंसर निकाला है वो वही है क्या जो पूछा गया है, ये क्रॉस वेरीफाई करने की आदत होनी चाहिए। नहीं तो क्या होता है बीच में ही कुछ आंसर दिखा, ऑप्शन में दिख गया तो माइंड वहीं चला जाता है कि ये हो गया आंसर, है ना। इसको सोल्व करके जो वैल्यू आएगी ना नाइन से डिवाइड करने से पहले, वो भी आंसर में होगी, क्योंकि हमें सोल्व तो इसको करना है तो इसको सोल्व करते रहेंगे, इसको भूल जाएंगे। पहला ऑप्शन ही दिख गया, टिक मार्क कर दिया। तो ऐसी गलतियों को अवॉइड करने के लिए बस एक ये आदत बनानी है, क्या हम वही आंसर कर रहे हैं जो पूछा गया है, बस इतना वेरीफाई करना आप उसकी आदत बना ले हर पेपर के अंदर, यहाँ पे भी उसको फॉलो करें। इसका सम निकालेंगे तो एन टर्म्स का sum first term into R की power n minus one upon r minus one minus n हो जाएगा। ये नाइन एस की वैल्यू है, तो एस की वैल्यू कितनी आ जाएगी, टेन बाई नाइन और नाइन और एट्टी वन हो जाएगा ये, इधर आ जाएगा टेन की पावर एन माइनस वन और यहाँ पे कितना आ जाएगा, एन बाई नाइन आ जाएगा, ये एस एन हो जाएगा। ठीक है, चलो इस पे कुछ सवाल दे देता हूँ मैं आपको, जिससे कि आपको थोड़ा आइडिया लग जाएगी कि जेई में कैसे सवाल पूछेंगे। आपसे पूरा रिजल्ट नहीं पूछेंगे, आपको कभी भी चार ऑप्शन में इस तरह की वैल्यू नहीं दी होगी। इस तरह की वैल्यू दे दोगे तो आपको सोल्व करने की ज़रूरत नहीं है, आप एन की वैल्यू वन या टू पुट करके चेक कर सकते हो। तो वो किस तरह से सवाल देंगे वो मैं आपको बता देता हूँ। जेई में सवाल जो पूछे जाएंगे उनका तरीका क्या होगा, लिखो और सोल्व करना है आपको। इसका तरीका जैसे कि 0.9 प्लस 0.99 प्लस 0.999 अप टू 51 टर्म्स, तो एन की तो बात खत्म होगी यहीं पे। और इसके आगे भी ऐसे देंगे लिखा हुआ इज इक्वल टू, ये वैल्यू किसके बराबर है, 51 minus one upon P one minus ten की power Q, where P and Q are natural number, find P plus Q. ये आपको सवाल दिया जाएगा। तो इसमें आप वैल्यू वगैरह पुट करने वाला तो लॉजिक खत्म हो जाएगा। और दूसरे टाइप का जो सवाल बनता है वो ये बनता है, find the sum of sum of series three upon nineteen plus thirty three upon nineteen का square plus three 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 upon infinity तक। ये दो टाइप के सवाल आपसे पूछे जा सकते हैं। केयरफुली करना, गलती हो सकती है। देखो फर्स्ट वाले में गलती हो सकती है, तो गलती ना हो उसके लिए क्या करेंगे हम, डेसिमल को हटा लो, क्योंकि डेसिमल नहीं रहेगा फिर तो इनको बहुत इजीली लिख सकते हैं, nine ninety nine, nine ninety nine को तो लिखा जा सकता है। तो फर्स्ट वाले को सोल्व करें हम, तो इसको लिखा जा सकता है nine by ten, ninety nine by hundred मतलब टेन की पावर टू, नाइन नाइन्टी नाइन की पावर अपॉन टेन की पावर थ्री, इस तरह से लिखा जा सकता है अप टू फिफ्टी वन टर्म्स। ऐसे लिख लो ना। अब नाइन को क्या लिख सकता हूं मैं, ten minus one by ten, ten square minus one upon ten square, ten की power three minus one upon ten की पावर थ्री लिख सकते हैं ऐसे। तो यहाँ पे क्या लिखूंगा, टेन की power fifty one minus upon fifty one, यही आएगा। फर्स्ट वाले में टेन की पावर वन है, सेकंड में टू है, थर्ड में थ्री है, तो फिफ्टी वन टर्म में आ जाएगा टेन की power fifty one minus one upon ten की पावर फिफ्टी वन। इसको आगे सोल्व करूं तो इधर तो देखो कट के हर बार वन आ रहा है, है ना, टेन की पावर वन अपॉन टेन की पावर वन हो गया, ये हो जाएगा वन बाई टेन, फिर इधर वन, अब इधर हो जाएगा टेन स्क्वायर, इधर वन टेन की पावर थ्री, इधर हमेशा वन रहेगा और इधर टेन की power fifty one. One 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 कितनी टाइम्स है, फिफ्टी वन टाइम्स है, तो ये हो गया फिफ्टी वन माइनस यहाँ पे one upon ten plus one upon ten square से लेके वन अपॉन टेन की पावर फिफ्टी वन तक दे रखा है। ठीक है, इसको सोल्व करें तो fifty one minus A into A कितना है one by ten, one minus R की पावर एन मतलब fifty one upon one minus one by ten हो जाएगा। यही होगा ना, A into one minus R की power N upon one minus R हो जाएगा। इस टेन से ये टेन कट जाएगा तो ये आ जाएगा fifty one minus one by ten, one minus one upon ten की पावर फिफ्टी वन अपॉन ये हो जाएगा नाइन बाई टेन, इससे ये कट गया तो बचा क्या fifty one minus one upon nine और यहाँ आ जाएगा वन माइनस टेन की पावर फिफ्टी वन। ये पी और क्यू आ जाएगा यहाँ से, ये तो हो गया पी और ये हो गया क्यू। तो पी की वैल्यू यहाँ से आ गई नाइन और क्यू आ गया फिफ्टी वन, दोनों का सम करेंगे तो पी प्लस क्यू आ जाएगा सिक्सटी, हाँ नाइनटीन बाई फिफ्टी फोर हो जाएगा, बिल्कुल ठीक है। सेकंड क्या है देखो, three by nineteen, thirty three by nineteen का square, three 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 upon nineteen का क्यूब। ये डायरेक्ट G P नहीं है, इसको कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो यहाँ तो वैल्यू फिक्स रह रही है ना, है ना, तो थ्री को पहले किस में बदलेंगे, नाइन में बदल सकते हैं सीधा, वन और नाइन में बदलो या डायरेक्ट नाइन में बदल दो इसको। डायरेक्ट नाइन में बदलना आसान है, थ्री से मल्टीप्लाई हो जाएगा। मान लो यहाँ सेवन होता तो फिर पहले सेवन को बाहर ले लेते, फिर नाइन से मल्टीप्लाई कर देते। तो इसमें क्या करेंगे हम, एस इन्फिनिटी निकालना है ना अपने को, तो यहाँ पे क्या दे रखा है, three upon nineteen, thirty three upon nineteen का square, three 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 upon nineteen का क्यूब। तो इसको मैं थ्री से मल्टीप्लाई कर दूँ तो थ्री एस हो जाएगा, three S infinity is equal to हो जाएगा nine by nineteen, nineteen, ninety nine by nine square, nine ninety nine upon nineteen का क्यूब प्लस नाइन को टेन माइनस वन लिख लिया, फिर इसको hundred minus one upon nineteen square, इसको थाउजेंड, तो हंड्रेड को टेन का स्क्वायर लिख दे तो ज़्यादा सही रहेगा, टेन की power three minus one upon nineteen cube plus, ये इस तरह से इन्फिनिटी तक हो जाएगा। अब इनको अलग अलग करें तो ये आ गया ten by nineteen minus one by nine, यहाँ क्या आ जाएगा टेन बाई नाइनटीन का square minus one upon nineteen का स्क्वायर, है ना। नेक्स्ट आ जाएगा टेन बाई नाइनटीन का cube minus one upon nineteen का क्यूब। ये दो अलग अलग जीपियाँ बन गई। पहली जीपी किस तरह की दिखेगी आपको, ten by nineteen plus ten square upon nineteen square, ten cube upon nineteen cube. पहली तो जीपी इस तरह से दिखेगी। दूसरी GP one by nineteen plus one by nineteen square plus one by nineteen cube. इसी तरह से किया आपने, दो अलग अलग जीपी बनेगी, दोनों में इनफाइनाइट जीपी का फॉर्मूला अप्लाई कर देंगे। लेफ्ट हैंड साइड में थ्री लिखा हुआ है, इस बात का ध्यान रखें, थ्री इंटू एस इन्फिनिटी जो भी हमें चाहिए उसका। यहाँ पे फर्स्ट टर्म हो जाएगी ten by nineteen upon one minus R, R भी यही है, टेन बाई नाइनटीन ही है इसमें तो आर, ठीक है, प्लस माइनस आएगा यहाँ पे, माइनस इधर फर्स्ट टर्म क्या है वन बाई नाइनटीन और आर भी क्या है वन बाई नाइनटीन, ठीक है। ये हो जाएगा ten by nineteen upon nineteen, LCM लेंगे ना यहाँ पे तो nineteen minus ten, nine by nineteen हो जाएगा, minus one by nineteen upon eighteen by nineteen. ये इसके साथ कट गया, ये इसके साथ कट गया, ठीक है। यहाँ से आ जाएगा ten by nine minus one by eighteen, ठीक है। कितना हो जाएगा ये, एटीन एलसीएम आ गया तो ऊपर आ जाएगा नाइनटीन। पहला ऑप्शन यही होगा नाइनटीन बाई एटीन, जो इसका आंसर नहीं है। Three S infinity, S infinity कितना हो जाएगा? नाइनटीन बाई फिफ्टी फोर, ये इसका आंसर हो जाएगा। तो इस तरह के सवाल पहले किए हो तो बहुत इजीली वहाँ हो जाएंगे, देखते ही पता लग जाएगा आपको। डायरेक्ट G P है नहीं, बट इसको कन्वर्ट कर सकते हैं। वो कहाँ से पता लगेगा? यहाँ से three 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 repeat कर रखे होंगे। ठीक है, नेक्स्ट लिखो। अगला सवाल ट्वेंटी ट्वेंटी जेईई मेन में आया हुआ है ना, G P का ही सवाल है, इजी सा है। देखो कन्वर्टिबल टू G P वाला नहीं, ये अलग टाइप का है, वो तो हो गए, दो ही टाइप के सवाल पूछे जाएंगे उसके अंदर। देखो क्या है, ए एन हमें दे रखा है G P, तो एक G P बन रही है हमारी, है ना, A one A two A three से लेके ए एन, ये किस में है? G P में। ए एन तक ले लो, चाहे टू एन प्लस वन कहीं पे भी ले लो। ये कहाँ तक जा रही है लास्ट हम ये ए एन तक ले लेते हैं। वैसे इसमें two thousand two hundred one तक जा रहा है, ये टू हंड्रेड तक जा रहा है, वहाँ पे टू हंड्रेड का सम निकालना है अपने को। तो A one A two A three ये G P के अंदर है, तो G P के अंदर इसकी पहली टर्म ए मान ले और कॉमन रेशियो आर मान ले, तो ये क्या बन जाएगा? A A R A R square A R cube, ऐसे बन जाएगा ना। अब इसको लिखें तो n equal to one put करेंगे तो स्टार्टिंग कहाँ से हो जाएगी? थ्री से हो जाएगी। A three plus A five plus A seven से लेके कहाँ तक जाएगा ये? ए टू हंड्रेड वन तक, और इसकी वैल्यू दे रखी है हमें टू हंड्रेड। तो ये जो G P है वो स्टार्टिंग कहाँ से हो रही है इसकी? यहाँ से ए थ्री से स्टार्ट हो रहा है ना, तो इसकी फर्स्ट टर्म तो कितनी हो जाएगी? ए आर स्क्वायर, और इसका कॉमन रेशियो कितना होगा? इसमें जो टर्म्स होगी ये है ए आर स्क्वायर होगी, तो ये कितना हो जाएगा? ए आर फोर, ये हो जाएगा ए आर सिक्स, ये ऐसे टर्म्स आ जाएगी ना। तो इसका सम लिखें तो नंबर ऑफ टर्म्स कितनी है इसमें? हंड्रेड है, तो ये आ जाएगा ए आर स्क्वायर आर की पावर, इसका कॉमन रेशियो कितना है? आर स्क्वायर की power hundred minus one upon R square minus one. ये वैल्यू है किसके बराबर? टू हंड्रेड के बराबर है ये, यही लिखा है। सेकंड क्या दे रखा है अपने को?
सेकंड में हमें गिवन है A two, A four, A six से लेके ए टू हंड्रेड तक, ए टू हंड्रेड तक दे रखा है इक्वल टू हंड्रेड। ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये ए आर स्क्वायर टर्म हो जाएगी, ये ए आर की power, A R second term A R होगी ना, हाँ ए आर, ये ए आर होगा, ये ए आर थ्री, ये ए आर फाइव, इस तरह से G P बनेगी एक। तो इसका सम लिखें तो पहली टर्म क्या है इसमें, ए आर, कॉमन रेशियो कितना है इसका, इसका भी आर स्क्वायर होगा, आर स्क्वायर की power hundred minus one upon R square minus one is equal to कितना दे रखा है, हंड्रेड दे रखा है। यहाँ से हमें क्या मिल जाएगा, ये इक्वेशन वन मिल गई। यहाँ पे कितना है, आर की power two hundred minus one upon R square minus one, इधर भी कितना है, आर की power two hundred minus one upon R square minus one है। इन दोनों को डिवाइड करें, इक्वेशन वन और टू को डिवाइड करें तो ए भी कट जाएगा। देखो आर स्क्वायर और आर डिवाइड होके कितना आ जाएगा, आर बचेगा, और ये भी कंप्लीटली डिवाइड हो जाएगा उसके साथ। तो यहाँ से आर की वैल्यू कितनी आ गई, two hundred by hundred two आ गई। ठीक है, अब हमें निकालना क्या है, sigma N equal to one से लेके कहाँ तक, टू हंड्रेड तक, और किसकी वैल्यू निकालनी है, ए एन की वैल्यू निकालनी है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, A one, A two, A three से लेके कहाँ तक आ जाएगा ये, ए टू हंड्रेड तक आ जाएगा। ये निकालना है अपने को। इसको लिख दूं मैं A, A R, A R square लिख सकते हैं ना ऐसे। हम्म, कहाँ तक जाएगा ये, ए आर की पावर 99 तक। ठीक है, अब जो गिवन है उन दोनों को प्लस करें तो वहां से क्या मिलेगा अपने को, कहाँ से स्टार्ट हो रही है, थ्री से, और ये स्टार्ट कहाँ से हो रही है, टू से, है ना। ठीक है, और G P के अंदर क्या पढ़ते हैं हम, फर्स्ट और लास्ट की वैल्यू का सम या प्रोडक्ट। G P में प्रोडक्ट, G P में सम बराबर नहीं होता है, प्रोडक्ट बराबर होता है। एपी के अंदर सम बराबर होता है, फर्स्ट और लास्ट का सम एपी में बराबर होता है, G P के अंदर प्रोडक्ट इक्वल होता है, सम इक्वल नहीं होता है। ठीक है, तो जो गिवन है उससे हमें ये निकालना है। एक टर्म एक्स्ट्रा आ रही है ना, जब जो गिवन है उसको एड ऑन करें तो क्या मिल रहा है अपने को, ए टू से स्टार्ट हो रहा है, A two, A three, A four से लेके कहाँ तक जा रहा है, ए टू हंड्रेड वन तक जा रहा है वो, और ये थ्री हंड्रेड के बराबर है, और हमें इसकी वैल्यू चाहिए और आर निकल गया है बस।
इस आर इक्वल टू टू का यूज करना है। कैसे कर सकते हैं सोचो एक बार। देखो ए टू से लेके टू हंड्रेड वन तक हमें पता है, हमें ए वन से लेके टू हंड्रेड तक चाहिए। आर का यूज कैसे कर सकते हैं इसके अंदर? आर का यूज करना पड़ेगा, आर की वैल्यू जो टू आई है उसका यूज करना पड़ेगा। इसको क्या लिख सकते हैं? A R, A R square से लेके कहाँ तक, क्या कॉमन ले ले यहाँ से? आर। आर कॉमन लेते ही क्या मिल जाएगा हमें, कहाँ तक? 199 इज इक्वल टू 300। ये एक्सप्रेशन यहाँ मिल चुका है, तो इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी? 300 बाई आर, और विच इज इक्वल टू, अच्छी प्रॉब्लम है, जब तक आर नहीं निकलेगा तब तक सोल्व नहीं होगा। हम्म, लो तो सबसे पहले हम इस तरह से लिख लेंगे तो हमें पता लग जाएगा ना, ये एक ही G P है जिसकी एक टर्म को यहाँ ले लिया, दूसरी को यहाँ ले लिया, एक एक करके स्प्लिट करके सम लिखा, लिखा गया इनका। थोड़ा सा ये ध्यान रखना है बेटा, जीपी में एपी नहीं एंटर करना, एपी में जीपी नहीं करना। आप एपी को एज ए सम कंसिडर करो, जीपी को एज ए प्रोडक्ट, क्योंकि जो एपी में फॉर्मूले लगते हैं जिसमें प्लस होता है ना, उस जीपी में मल्टीप्लाई हो जाता है। जीपी एपी के अंदर माइनस होता है, वहाँ जीपी में डिवाइड होता है। नेक्स्ट लिखो, चलो देखो इसका और तरीका है, बट वो थोड़ा सा लेंथी होगा, बट हो जाएगा। देखो ए बाई बी, ये हमें एक तो रेशियो गिवन है किस फॉर्म में आएगा ना, and given that this A और बी का रेशियो इस फॉर्म में आएगा। एक कंडीशन दे रखी है कि दो नंबर का जो सम है वो किसके बराबर है, 3 टाइम्स ऑफ देयर जीएम्स, है ना। ये एक कंडीशन गिवन है। एक ही इक्वेशन से हम ए और बी की वैल्यू तो निकाल नहीं सकते, नहीं निकाल सकते। हमें ए और बी का रेशियो चाहिए, ए और बी अलग-अलग नहीं, रेशियो चाहिए, डायरेक्ट रेशियो आ जाए तो काम बन जाएगा।
तो a प्लस बी और इसको मैं इधर डिवाइड कर दूं इज इक्वल टू कितना आ गया, थ्री आ गया। यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं होगी, इसको इधर ले आए। अब मैथ्स में आपने कंपोनेंटो एंड डिविडेंडो पढ़ा होगा, C and D, componendo and dividendo पढ़ा है। क्या होता है देखो, उसके बारे में छोटा सा मैं आपको आइडिया दे देता हूँ। सी एंड डी मतलब काफ़ी हेल्पफुल होता है ना ये चीज़ों को सॉल्व करने में। यदि हमारे पास ए बाई बी और सी बाई डी का रेशियो लिखा हुआ है तो ये ratio A plus B upon A minus B is equal to C plus D upon C minus D के बराबर होता है। मतलब क्या है कि हम इन दोनों को आपस में कन्वर्ट कर सकते हैं। यदि हमें ए बाई बी और सी बाई डी दे रखा है, ए प्लस बी और ए माइनस बी चाहिए तो सी एंड डी लगा दो। ये चाहिए तो इस पे सी एंड डी लगाओगे तो वापस ये आ जाएगा। देखो इस पे सी एंड डी लगाओगे तो A plus B plus A minus B upon A plus B minus A plus B हो जाएगा, तो कट के वापस ये आ जाता है। तो ये आपस में एक दूसरे में कन्वर्ट हो जाते हैं, किससे, सी एंड डी से। ठीक है, अब हमारे पास है ए प्लस बी, कुछ तो मिला, मतलब इससे ये लाया जा सकता है। जब ए प्लस बी हो तो उससे ए बाई बी लाया जा सकता है। उसमें कौन दिक्कत क्रिएट कर रहा है, ये दिक्कत क्रिएट कर रहा है। यहाँ पे ए माइनस बी हो तो बहुत इजीली आ जाता, बट है नहीं। अब मान लो यहाँ पे मैं सी एन डी लगाऊं तो A plus B plus root A B बनेगा कि नहीं बनेगा, और A plus B minus root A B बनेगा। एक बार के लिए लगा भी दो तो। अब ये है इसका स्क्वायर, ये है इसका स्क्वायर, तो ये क्या लिखा हुआ दिख रहा है आपको, A square plus B square plus A B है। यदि यहाँ पे टू ए बी हो जाए तो काम बन जाएगा क्या हमारा, A square plus B square. यदि रूट ए को मैं एक्स मानूं, रूट बी को वाई मानूं, तो ये X square plus Y square plus X Y है। यहाँ पे टू और हो तो काम बन सकता है, यहाँ तो टू नहीं लगा सकता। क्या यहाँ मैं ऊपर नीचे टू से मल्टीप्लाई कर सकता हूँ? तो मैंने यहाँ पे ऊपर नीचे करने की बजाय ऐसे कर दो, बात तो एक ही है। टू और टू को मल्टीप्लाई कर दिया, अभी भी बैलेंस हो रखा है ना, ये कोई दिक्कत नहीं है। ये ना करते हुए अब यदि मैं कंपोनेंट एंड डिविडेंडो लगाऊं तो क्या बन जाएगा, A plus B plus two root A B upon A plus B minus two root A B. उधर क्या बन जाएगा, three plus two upon three minus two. A X square plus Y square plus two X Y है, X square plus Y square minus two X Y है, तो इसको क्या लिख सकता हूं मैं, root A plus root B का whole square upon root A minus root B का whole square is equal to कितना हो जाएगा, फाइव डिवाइडेड बाई वन हो जाएगा।
यही होगा ना, टू से डिवाइड कर दिया हमने, है ना, ठीक है। थ्री प्लस टू हो गया और थ्री माइनस टू हो गया। हमें चाहिए ए और बी अलग अलग, तो स्क्वायर है तो स्क्वायर रूट कर दे, स्क्वायर रूट करेंगे तो आ जाएगा root A plus root B upon root A minus root B is equal to root five upon one आ जाएगा। अब सी एन डी लगा दे फिर से, फिर से सी एन डी लगाने से ये क्या बन जाएगा, two root A upon two root B बन जाएगा। ये बन जाएगा root five plus one upon root five minus one, इससे ये कट गया। अब क्या करना है, स्क्वायरिंग करनी है, स्क्वायरिंग कर दे तो A by B is equal to इसका स्क्वायर करेंगे तो A square plus B square plus two A B, A square plus B square minus का टू ए बी कर दिया। ये कितना हो जाएगा, ए बाई बी की value six plus two root five upon six minus two root five. अब हमें सवाल में क्या दे रखा है, पी एंड क्यू क्या होने चाहिए, प्राइम नंबर होने चाहिए। तो पी एंड क्यू प्राइम बनाने के लिए मैं टू को कॉमन लेके कैंसिल आउट कर दूं तो ये आंसर आ जाएगा। और यहाँ से पी की वैल्यू थ्री और क्यू की वैल्यू फाइव हो जाएगी और पी प्लस क्यू कितना हो जाएगा, एट हो जाएगा। तो इससे क्या है कि डायरेक्ट एक्सप्रेशन मिल गया वो। हाँ, ये रिजेक्ट मैंने क्यों किया, क्योंकि ए और ए बी से बड़ा है। हाँ, तो A by B greater than one नहीं हो जाएगा, तो थ्री माइनस रूट फाइव ये होता है, ये हाँ वन से छोटा हो जाएगा। ठीक है, ये तो वन से छोटा आ जाएगा ना, three minus two point two five by two करेंगे तो वो वन से छोटा आ जाएगा। समझ में आ गया? तो ये स्टैंडर्ड प्रॉब्लम है, इस तरह का सवाल भी पूछा जा सकता है सीधा सीधा। तो आगे से ध्यान रखेंगे कि जब भी हमें ए बी के बारे में कुछ रिलेशन दिया हो और ए रेशियो बी निकालना हो तो कंपोनेंट एंड डिविडेंडो का यूज़ किया जा सकता है। ट्रिगो के अंदर भी बहुत जगह इसका यूज़ करते हैं हम सी एंड डी का। ठीक है, तो एक सवाल होमवर्क में लिख लो, देन क्लास का टाइम तो हो गया ना आपका, वैसे कोई ना।